Kitchen और घर के काम को करने के साथ साथ टाइम और पैसे की बचत भी हो जाए तो किसे नहीं अच्छा लगेगा। कुछ ऐसे ही Tips लेके आई हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बटर को जब भी हमें इस्तेमाल करना रहता है रोटी या ब्रेड पर तो हम इसे आधा घंटा पहले फ्रिज में से बाहर निकाल कर रखते हैं ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और लगाने में आसानी रहे। कभी फ्रिज में से निकालना भूल जाते हैं और इसे लगाना रहता है तो हमारे पास टाइम नहीं रहता है कि इसे रखें ताकि ये मेल्ट हो जाए। तो आप क्या करें, इस तरीके से ना स्टील का चाय छन्नी ले लें और इसे देखिए इस तरीके से बटर के ऊपर रब करें। जब ऐसे रब करेंगे ना तो बटर के छोटे टुकड़े इसमें निकलेंगे, एकदम बारीक बारीक टुकड़े निकलेंगे। तो इसे जब आप ब्रेड या रोटी पर लगाएंगी ना तो बहुत ही आसानी से ये स्प्रेड हो जाएगा। आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ेगा और ना ही इसे आधा घंटा रखना पड़ेगा रूम टेम्परेचर पर होने के लिए। यानी अगर टाइम नहीं है तो आप इस तरीके से भी इसको लगा सकती हैं। तो इस तरीके से आपका टाइम भी बच जाएगा और काम भी आसान हो जाएगा। चलिए फ्रेंड, नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। मच्छर मारने वाला बैट तो सबके घर में रहता है और ये जो बैट है ना, इसे अगर अच्छे से क्लीन नहीं किया जाए तो ये अच्छे से काम भी नहीं करता है। कभी-कभी ये ठीक तो रहता है मगर ये मच्छर नहीं मारता है तो हम सोचते हैं कि ये ख़राब हो चुका है, क्योंकि इसके अंदर धूल मिट्टी हो जाता है और कभी-कभी तो इसमें जाले भी हो जाते हैं मकड़ी के छोटे-छोटे। तो उसे क्लीन करने के लिए ना आप इस तरीके से एक पुराना टूथब्रश ले लें और इस तरीके से देखिए बस टूथब्रश को आपको इसके ऊपर घुमाना है। ध्यान रखिएगा पहले इसका बटन बंद कर दीजिएगा, उसके बाद इसे क्लीन करिएगा। तो देखिए इस तरीके से दोनों साइड से आप इसे अच्छे से क्लीन कर लें। उसके बाद ना आप क्या करें, इसे थोड़ा सा ऐसे टैप कर लें, एकदम हल्के हाथ से, ज़्यादा ज़ोर से मत करिएगा नहीं तो टूट जाएगा। तो इससे ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा और वापस से नए जैसे काम करेगा। यहाँ पर मैंने फूल गोभी लिया है। फूल गोभी को हम अलग-अलग रेसिपी में यूज़ करते हैं, पुलाव, सब्जी, मंचूरियन वगैरह बनाते हैं। आपकी फैमिली में इसे किस तरीके से खाना पसंद करते हैं, यानी कौन सी रेसिपी ज़्यादा पसंद करते हैं इसकी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मुझे अच्छा लगेगा। तो देखिए अभी हमें क्या करना है ना, इसको ना इस तरीके से तोड़कर अलग कर लेना है और जो बीच वाला पार्ट है ना उसे काट लेंगे। तो अपने हिसाब से थोड़ा सा छोटा टुकड़े में काट लें। उसके बाद ना देखिए जो ये गोभी है इसके ऊपर पतला स्किन रहता है, इसे ज़रूर निकालें। इसको निकालने से ना गोभी जल्दी पकता है। अगर इसको नहीं निकालेंगी तो गोभी को पकाने में ज़्यादा टाइम लगता है, जिससे टाइम भी वेस्ट होता है और गैस भी वेस्ट होगा। तो इसे निकालना बिल्कुल भी ना भूलें। और देखिए मैंने इसको निकाल कर छोटे टुकड़े में कट कर लिया है। अब क्या करेंगे, इसमें डालेंगे पानी। तो फ्रेंड हमें यहाँ पर ना हल्का सा गुनगुना पानी लेना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं। अब पानी डालने के बाद इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक। थोड़ा सा गोभी है तो मैं थोड़ा ही नमक डाल रही हूँ, ज़्यादा गोभी है तो नमक की क्वांटिटी और पानी की क्वांटिटी बढ़ा दें। उसके बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे ढक कर 20 मिनट के लिए रख देंगे। आप चाहे तो ज़्यादा टाइम के लिए भी रख सकती हैं। 20 मिनट के बाद जब इसे खोल कर आप देखेंगी ना तो जो भी इसमें कीड़े रहेंगे ना वो ऊपर पानी के आ जाएँगे। तो ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा बिना उबाले हुए, यानी आपको उबालना भी नहीं पड़ेगा और गोभी अच्छे से साफ़ हो जाएगा। जब हम नई कंघी खरीदते हैं तो कभी-कभी कोई कंघी ना इस तरीके से आ जाती है कि उसे यूज़ करना भी मुश्किल हो जाता है। जैसे कि ये कंघी है, इसका जो दाता है ना ये बहुत ज़्यादा पॉइंटेड है। जब भी इसे सर में हम लगाते हैं ना तो सर में बहुत ज़्यादा चुभता है। तो ऐसे नुकीलेदार कंघी को नॉर्मल करने के लिए बहुत ही बढ़िया टिप बताऊंगी, क्योंकि पैसे वेस्ट भी नहीं जाएंगे और इसका यूज़ भी हो जाएगा। तो उसके लिए ना प्रेस को अच्छे से गर्म कर लेना है, यानी आयरन को अच्छे से गर्म करना है। उसके बाद बटन बंद कर देना है, आयरन को बंद कर देना है। उसके बाद ना इस तरीके से कंघी को उसके ऊपर टच करके ऐसे थोड़ा सा रब करना है। जब आप रब करेंगी ना तो इसका जो पॉइंट है ना वो पिघल कर अपने शेप में आ जाएगा, मतलब जितना हमें चाहिए उतना हो जाएगा। तो आप नुकीला कंघी को इस तरीके से परफेक्ट कर सकती हैं और इसे वापस से यूज़ कर सकती हैं। जब प्रेस ठंडा हो जाएगा तो वापस से इसे जला लीजिए और गर्म कर लीजिए। उसके बाद फिर से कंघी को इस तरीके से करके बराबर कर लीजिए। तो देखिए कंघी का जो नोक है वो पहले से कम हो गया है और यूज में आ जाएगा। यहाँ पर मैंने चॉपर लिया है। चॉपर का यूज हम करते हैं वेजिटेबल कट करने के लिए। आज इसका एकदम डिफरेंट तरीके से यूज करेंगे, मतलब एकदम अलग तरीके से, कुछ नया रहेगा फ्रेंड, और इससे ना आपका काम भी आसान हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं क्या करना है। यहाँ पर मैंने दूध की मलाई ली है। कभी-कभी घर में बटर नहीं रहता है और कोई रेसिपी बनाना रहता है और तुरंत हमें थोड़ा सा बटर चाहिए, तो उसे निकालने के लिए ये तरीका सबसे बेस्ट रहेगा। तो देखिए मलाई को ना इसके अंदर हमें डाल देना है। बस तीन से चार चम्मच मलाई डालेंगे, ज़्यादा नहीं। अगर आपका चॉपर बड़ा है तो ज़्यादा भी डाल सकती हैं। अब इसे बंद करेंगे और चलाना शुरू करेंगे। तो उससे पहले ना एक काम और करना है, मगर मैं आपको पहले चला कर दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने इसको चला लिया है और ये देखिए जो दूध की मलाई है ना पूरा इसके ढक्कन पर भी लग गया है। अब इसे धोना भी मुश्किल होगा और बार-बार धोने से इसकी डोरी भी ख़राब होगी। तो यहाँ पर मैंने ना एक पॉलीथीन को कट करके रख लिया है। जब भी मैं इसका यूज़ करती हूँ इस तरीके से इसके ढक्कन के ऊपर लगा देती हूँ, फिर इसे बंद करती हूँ। इससे ये थोड़ा सा टाइट बंद भी हो जाता है और ढक्कन भी क्लीन रहता है। अब इसे अच्छे से चॉप कर लेंगे। उसके बाद ना ये इस तरीके से ठीक हो जाएगा। जब मलाई गाढ़ी हो जाएगी तो समझ लीजिए कि अब ये मक्खन बनने के लिए तैयार है। तो अब इसमें डालेंगे पानी। पानी इतना डालना है कि जो मक्खन है ना वो ऊपर तैरने लगे। तो बस पानी डालने के बाद अब इसे वापस से बंद करेंगे और चॉप करेंगे।
तो बस कुछ मिनट के लिए इसे चॉप कर लें। उसके बाद देखिए मक्खन ऊपर तैरने लगा है, यानी हमारा जो मक्खन है वो मलाई में से निकल गया है। तो तुरंत अगर आपको मक्खन चाहिए तो आप इस तरीके से इसे निकाल सकती हैं। कम टाइम में अपने मक्खन को निकाल सकती हैं, इससे आपका टाइम भी बचेगा और घर की मलाई से मक्खन भी निकाल सकती हैं। तो देखिए कितना आसान है ना। ज़्यादातर लोग को मक्खन निकालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, मगर ये तरीका अगर आप कर लेंगे ना तो उसके बाद आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आप झट से मक्खन निकालने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो देखिए एकदम झट से और ज़्यादा क्वांटिटी में मक्खन भी निकल गया है। तो चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। मूंगफली खाना बहुत लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद रहता है। दो चार मूंगफली अगर खाना हो तो आसानी से इसे हम ना हाथ से तोड़ लेते हैं इस तरीके से। मगर ज़्यादा अगर मूंगफली तोड़ना हो तो उंगलियों और नाखून में दर्द होने लगता है। तो मूंगफली तोड़ने का ना अगर आपके पास कोई व्यवस्था नहीं है तो ये वाला तरीका ज़रूर अपना लें। क्लोथ पिन सबके घर में रहता है, एक पिन ले लें और इस तरीके से दबाएं। पीछे के साइड से नहीं दबाएं, वो बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। आगे के साइड से इस तरीके से पिन का इस्तेमाल करें और देखिए फटाफट से मूंगफली टूट जाता है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ता और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। अगर अकेले तोड़ रही हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा। अगर आपके साथ कोई और है तो आप इस तरीके से क्रैक करके उनको दे दीजिए और वो इसको खोल देंगे, तो आपका आसान काम भी हो जाएगा और जल्दी भी होगा। तो देखिए फटाफट से यहाँ पर मूंगफली को हमने तोड़ लिया है। तो फ्रेंड उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो पसंद आया है तो फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा हमसे जुड़े रहने के लिए, और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा।